तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये urduforbeginners यानी कि UFB का पार्ट 35 है। जी हाँ, 35। और आज के इस पार्ट में यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग presentcontinuoustense से बने सेंटेंसेस यानी कि जुमले को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। जी हाँ, प्रेजेंट कंटिन्यूअस यानी कि उस तरह के सेंटेंसेस, उस तरह के जुमले जिस जुमले के लास्ट में रहा है, रही है और रहे हैं आता है। जैसे कि वह जा रहा है, वह दौड़ रही है, वे लोग खेल रहे हैं, वे लोग मार रहे हैं, वे लोग भाग रहे हैं। तो जिस सेंटेंस के लास्ट में, जिस जुमले के लास्ट में रहा है, रही है, रहे आता है, उस तरह के सेंटेंसेस को आज के इस वीडियो में उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। और साथ साथ क्या, क्यों, कैसे वाला सेंटेंसेस यानी कि सवालिया जुमला को भी उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखेंगे। जैसे कि सवाल पूछा जाता है ना जिस सेंटेंस से, तुम कहाँ जा रहे हो, वे लोग कहाँ जा रहे हैं, वे लोग दौड़ क्यों रहे हैं, ठीक है। तो क्या, क्यों, कैसे वाले जुमले को भी यानी कि सवालिया जुमले को भी लिखना सीखेंगे। So now without any delay let's go to start. UFB का पार्ट 35 है, लेकिन इसके पहले वाले पार्ट में यानी कि पार्ट 34 में मैं आप लोगों को होमवर्क दी थी, पहले उसका मैं आंसर बता देती हूँ, मैं पढ़कर बता दे रही हूँ और आप लोग मिलाइए कि आप लोग सही पढ़े थे कि नहीं। देखिए, सबसे पहला है काफ। काफ से होता है क और ये से या होता है, लेकिन ये में अलिफ जुड़ा हुआ है यानी कि या है, तो क्या, ये क्या लिखा हुआ है। उसके बाद सीन है, सीन से सौ और फिर ये है भी, ठीक है, ये भ है और भ के नीचे ज़ेर मानते हैं और ये तो जुड़ा हुआ है तो भी, तो सभी, क्या सभी। और लोग तो आप लोग जानते ही हैं कि ये लोग पढ़ा जाएगा, बहुत बार ये लिख भी चुकी हूँ और आप लोग पढ़ भी चुके हैं, तो ये लोग पढ़ा जाएगा और ये तुम पढ़ा जाएगा, ये भी आप लोग जानते हैं। तुम है, ये वाला है और हो और ये वाला है, ये सब तो आप लोग जानते ही हैं। आप लोग को ये माइंड में फिट हो गया है होगा कि हाँ लोग इस तरह लिखा जाता है, तुम इस तरह, को इस तरह लिखा जाता है, है इस तरह से लिखा जाता है, हो इस तरह, मतलब कुछ ऐसे लफ्ज़ है ना जो कि आप लोगों के माइंड में वो लफ्ज़ बैठ गया होगा कि हाँ इसको यही पढ़ा जाता है। जैसे कि लोग, तुम, को, तो क्या सभी लोग तुमको। अब देखिए यहाँ पर अलिफ है और अलिफ के नीचे अगर आप लोग पेश मान, अलिफ के ऊपर अगर आप लोग पेश मानते हैं तो ऊ हो जाएगा और सीन के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी है तो जुड़ी हुई है, यानी कि उसे भी पढ़ा जा सकता है। लेकिन अगर आप इस अलिफ के नीचे ज़ेर मानते हैं तो ई भी पढ़ा जाएगा, यानी कि इसको इसी भी पढ़ा जा सकता है और उसी भी पढ़ा जा सकता है। अब इसको कब इसी पढ़ा जाएगा या फिर उसी पढ़ा जाएगा, ये डिपेंड करेगा आगे आने वाले लफ्ज़ों पर। तो देखिए आगे क्या लिखा गया है, तो से ता, रे से रा, हे से ह, तरह, यानी कि इसको उसी तरह भी पढ़ सकते हैं, इसी तरह भी पढ़ सकते हैं। अब ये क्या पढ़ा जाएगा आगे और पढ़िए तब पता चलेगा। ये देखिए छ है, छ के ऊपर पेश और वाव, पेश मानकर वाव अगर ले लेते हैं, यानी कि वाव तो जुड़ा हुआ ही है, तो ये पढ़ा जाएगा छो और अ, छोड़, और काफ से क, रे से रा, ये तो कर पढ़ा जाएगा। फिर च और फिर लाम के नीचे ज़ेर मान लेते हैं और बड़ी ये तो जुड़ा हुआ है तो ले, चले, और जे में अलिफ जुड़कर जा और ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ते, तो जा ते, और हे के नीचे ज़ेर मानकर इस ये जो बड़ी ये है इसमें जुड़ा हुआ है तो ये हो जाएगा है और नुगुन्ना है, ठीक है। तो क्या सभी लोग तुमको, क्या सभी लोग तुमको उसी तरह छोड़कर चले जाते हैं कि इसी तरह छोड़कर चले जाते हैं, दोनों पढ़ा जा सकता है ना। क्या सभी लोग तुमको उसी तरह छोड़कर चले जाते हैं, या फिर हम लोग इस तरह से भी पढ़ सकते हैं कि क्या सभी लोग तुमको इसी तरह छोड़कर चले जाते हैं, दोनों तरह से, मतलब इसको उसी भी पढ़ सकते हैं और इसी भी पढ़ सकते हैं। तो खैर आप लोग जो भी पढ़े होंगे, अगर इसको उसी पढ़े होंगे या फिर इसी पढ़े होंगे, जो भी पढ़े होंगे आप लोग का सही था। उसी पढ़े हैं फिर भी सही है, इसी पढ़े हैं फिर भी सही है। लेकिन ज़्यादातर अगर देखा जाए तो क्या सभी लोग तुमको इसी तरह छोड़कर चले जाते हैं, ये सूटेबल लग रहा है। क्या सभी लोग तुमको इसी तरह छोड़कर चले जाते हैं, ये अगर इसको इसी पढ़ा जाएगा तो ये सेंटेंस ज़रा सूटेबल लग रहा है कि हाँ ये ठीक है सेंटेंस। तो चलिए ये पहला सेंटेंस में पढ़ दी, पहला जुमला हो गया। दूसरा जुमला देखिए क्या लिखा है, गैन है, गैन से ग होता है, ठीक है, लाम से ला और ते के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये तो जुड़ा हुआ है ती, यानी कि गलती, ठीक है, गलती, ते के ऊपर पेश मानते हैं और वाव तो जुड़ा हुआ है तो तो हो जाएगा, ते के ऊपर पेश और वाव जुड़कर तो, तो गलती तो दाल के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ते हैं तो दू, सीन से सौ और रे के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़ा हुआ ही है तो रे, तो दूसरे, ध्यान रखिए दूसरे इस तरह लिखा जाता है, तो इस तरह लिखा जाता है। ये भी आप लोगों को माइंड में बिठाते चलना है कौन सा शब्द किस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो गलती तो दूसरे की है, ये क्या है की और ये है है, गलती तो दूसरे की है, तो फिर यहाँ पर तो आया है, यहाँ पर भी तो था, यहाँ पर भी तो था। तो अब देखिए ये है फ और ये है र, तो फर तो पढ़ाएगा नहीं, यानी कि फ के नीचे क्या है ज़ेर है, फी और र, फिर तो फिर तुम लोग, गलती तो दूसरे की है तो फिर तुम लोग, अब देखिए ये क्यों लिखा गया है, इसके पहले वाले वीडियो में ही मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ क्या क्यों कैसे किस तरह ये सब किस तरह लिखा जाता है, ये हर एक चीज़ बता चुकी हूँ। तो ये काफ से का, ये के ऊपर पेश और वाव जुड़कर यो और नुगुन्ना, तो क्यों, ये क्या पढ़ा जाएगा क्यों, तो फिर तुम लोग क्यों, देखिए पे से प और रे है और रे में ये जुड़ा हुआ है, तो रे के नीचे ज़ेर मानकर ये तो जुड़ा हुआ है तो ये पढ़ा जाएगा री, और शीन में अलिफ जुड़कर शाह, तलाबे शाह है, मतलब ये बड़ी वाली शीन है ना तो इससे तलाबे शाह होता है, तो शीन में अलिफ जुड़कर शाह और नून से ना। तो देखिए क्या ये नून गुन्ना है? जी नहीं, ये नून गुन्ना नहीं है, ये नून ज़ाहिरा है, या फिर नून नून ज़ाहिरा को नून माकूफ भी कहते हैं, ठीक है। तो ये नून ज़ाहिरा है, ठीक है। तो परेशान, परेशान, फिर तुम लोग क्यों परेशान, ये है हो और ये है ते, होते हो, गलती तो दूसरे की है तो फिर तुम लोग क्यों परेशान होते हो। देखिए कितने, मतलब कितना आसानी से आप लोग पढ़ लिए। अब इसी तरह आप लोग कहीं पर भी कितना भी टफ सेंटेंस हो आप आसानी से पढ़ सकते हैं, बस आप लोग को अपना सेंस यूज़ करना है, दिमाग लगाना है कि कौन सा शब्द क्या पढ़ा जाएगा आसानी से। जब आप लोग इतना टफ, इसीलिए तो मैं आप लोगों के लिए इतना टफ होमवर्क दे रही हूँ ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस होगी। और कहीं पर भी सेंटेंस मिल गया और इस तरह के शब्द अगर आप लोगों को सेंटेंस में दिखाई देता है तो आप लोग आसानी से पढ़ पाएंगे। अब मान लीजिए कहीं लिखा है परेशान, तो आप लोग आसानी से परेशान पढ़ पाएंगे ना, क्योंकि आप लोग देख लिए, एक नज़र देख लिए कि हाँ परेशान इस तरह लिखा जाता है और पढ़ा जा पढ़ा लिखा जाता है इस तरह और पढ़ा जाता है क्या, परेशान। उसी तरह है गलती, अगर कहीं गलती लिखा है तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं, दूसरे कहीं लिखा है आप आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। गलती तो दूसरे की है तो फिर तुम लोग क्यों परेशान होते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाव है और ह है, वह लोग हर रोज़, ठीक है, हे से हरे से हर, रे में रे के ऊपर पेश और वाव करो और जे से जा, रोज़, ठीक है। वह लोग हर रोज़ इसी जगह बैठ, बे के ऊपर ज़बर और ये जुड़कर बै और ठे से ठ, बैठ होगा, क्योंकि बे के नीचे ज़ेर हम लोग नहीं मानेंगे, अगर ज़ेर मानेंगे तो बी हो जाएगा और ठे ठ, तो बीठ तो होता नहीं है, बैठ होता है। तो इसी जगह बैठ कर, देखिए जगह इस तरह से लिखा जाता है और बैठ इस तरह से लिखा जाता है। इसी जगह बैठ कर तुम्हारा, ते के ऊपर पेश है तो तू, और मीम से म, हे में अलिफ जुड़कर हा, रे में अलिफ जुड़कर रा, तो तुम हारा, तुम्हारा हो गया। इंतज़ार, देखिए इंतज़ार इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, अलिफ के नीचे ज़ेर मानकर ई, नून से ना, ते से ता, जो में अलिफ जुड़कर जा, रे से रा, इंतज़ार, ये याद कर लीजिएगा, ठीक है, कि हाँ इस इंतज़ार इस तरह से लिखा जाता है, ताकि कहीं पर भी इस तरह का लफ्ज़ लिखा हुआ हो तो आप लोग आसानी से पढ़ लें, दिक्कत ना हो। देखिए इसीलिए पढ़कर और लिख कर प्रैक्टिस किया जाता है, ताकि जब आप लोग पढ़कर लिख कर प्रैक्टिस किए रहेंगे तो कहीं पर भी उस तरह का लफ्ज़ दिखाई दे तो आप आसानी से बेझिझक तुरंत पढ़ लें बिना सोचे समझे, ठीक है, इंतज़ार करते हैं, ठीक है। आगे देखिए, हर इंसान, हर इंसान बहादुर और मशहूर होना चाहता है। कितना आसान है सेंटेंस, देखने में टफ लग रहा है कि हाँ क्या लिखा गया है, मुझसे तो पढ़ा ही नहीं जाएगा, लेकिन अगर आप एक एक लफ्ज़ को पढ़ेंगे तो आसानी से पढ़ पाएंगे पूरे सेंटेंस को। तो हर इंसान ब हा, देखिए बे से ब है मेरे का हा दूर, बहादुर और मशहूर होना चाहता है। पांचवा और लास्ट सेंटेंस है, अभी के ज़माने में, अभी के ज़माने में हर शख्स एक दूसरे को तकलीफ़ देते हैं। ते से तो और इसमें काफ जुड़ा है, काफ से क और ये है लाम, और इसी के इसी में क्या जुड़ा है, ये छोटी ये जुड़ा हुआ है और लाम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी है तो ली और फे से फा, तकलीफ़ देते हैं, ठीक है। तो अभी के ज़माने में हर शख्स एक दूसरे को तकलीफ़ देते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और जिस तरह मैं आप लोगों को पढ़कर बताई उसी तरह आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब चलिए जो हिंदी में आप लोगों को दी थी, मतलब हिंदी में सेंटेंस को दी थी जिसको आप लोगों को उर्दू में लिखना था, उसको मैं लिख कर बता दे रही हूँ ताकि आप लोग मिला सकें। तो अब आइए यहाँ पर ध्यान दीजिए बोर्ड पर। हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए क्योंकि अभी जो होमवर्क पिछले वीडियो का दी हूँ इसको उर्दू में आप लोगों को लिख कर बताऊँगी, उसके बाद से presentcontinuoustense के सेंटेंसेस को जो रहा है रही है वाला सेंटेंसेस है उसको लिखना पढ़ना बताऊंगी। तो हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए, लेकिन आप लोग को हार नहीं मानना है, वीडियो में अंत तक बने रहना है। देखिए यही वो पल है, भले ही आप लोगों का लेसन थोड़ा सा टफ हो गया है, लेकिन यही वो पल है अगर इस वक्त आप हार मान लेते हैं और आप लोगों को लगता है कि बहुत ज़्यादा टफ लग रहा है उर्दू, यही वो पल है, अगर छोड़ कर चले जाते हैं ना तो फिर आप कभी भी उर्दू नहीं सीख पाएंगे। इसीलिए अभी थोड़ा सा और देर है, मतलब बस थोड़ा सा का अंतर है, बाकी 90% आप लोग उर्दू सीख गए हैं और 10% अगर यहाँ पर हार मान गए ना तो समझिए आप कभी भी उर्दू नहीं सीख पाएंगे। यहाँ पर बस आप लोग और सब्र कर लीजिए और अपने अंदर मोटिवेशन लाइए, हार नहीं मानना है और जो भी है जिस तरह बताया जा रहा है उसको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। अगर कहीं पर भी डाउट हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, फिर भी समझने की कोशिश कीजिए, वीडियो को फिर से दोबारा देखिए, लेकिन पॉइंट को समझिए, क्योंकि यही वो पल है जहां पर अगर आप मेहनत कर दिए, हार नहीं माने, तो आप कंप्लीट उर्दू सीख जाएंगे। और 10% बचा हुआ है, समझिए कि 90% आप लोग सीख चुके हैं। अगर यहाँ पर हार मान गए ना तो फिर आप लोग कभी नहीं सीख पाएंगे। इसीलिए पूरे एक्साइटमेंट के साथ, पूरे मोटिवेशन के साथ आप लोग जुड़े रहें और अंत तक बिना स्किप के वीडियो को देखें और हर एक पॉइंट को समझें, ठीक है, तभी आप लोग कंप्लीट सीखेंगे। चलिए अब इसको फटाफट मैं उर्दू में लिखकर बता देती हूँ। फिलहाल तो आप लोग लिखकर प्रैक्टिस किए ही होंगे, आप लोग सिर्फ मिला लीजिएगा कि आप लोग सही लिखे हैं कि नहीं। मैं फटाफट लिख दूंगी, समझाऊंगी नहीं। समझाऊंगी तो presentcontinuoustense के सेंटेंसेस को जो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसको फटाफट लिख कर बता दे रही हूँ। क्या आप लोग जानते हैं किस तरह से लिखा जाता है? इस तरह से लिखा जाता है क्या। उसके बाद से वह, ये हो गया वह। मस्जिद, मीम है, सीन है और जी है। जौ को उर्दू में जिम कहते हैं, ये हो गया जिम, और जिम के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो जी हो जाएगा, और लास्ट वाला जो द है इसी में चिपका दीजिए, तो ये हो गया मस्जिद, मस्जिद, ठीक है। जाति, जिम में अलिफ जुड़कर ये हो गया जा और ये हो गया ती, जाति और है। देखिए नॉर्मल वाला है तो इसके लिए इस तरह का है यूज़ करेंगे। वह क्या वह मस्जिद जाती है, आप लोग क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, हो गया। आई होप आप लोग इसी तरह लिखे होंगे। अगर आप लोग इस तरह लिखे हैं तो बिल्कुल आप लोग बिल्कुल 100% करेक्ट लिखे हैं, ठीक है। आगे देखिए, क्या, क्या आप लोग जानते हैं, इसे इसी तरह से लिखा जाता है क्या। रुकैया, रुकैया लिखना आसान है। रे है, रे के ऊपर पेश मान लेंगे तो रू हो जाएगा, और काफ से क होता है, यहाँ पर बिंदु वाला क रहेगा, ये वाला क, ठीक है, क रू कै, काफ के ऊपर ज़बर और इसमें ये जोड़ देंगे तो कै हो जाएगा, और या ये के ऊपर हम ये तशदीद दे देंगे तो जो इस या के लिए हम एक और ये यहाँ पर लिखेंगे, दो बार या लिखने के बजाय हम एक ही ये लिखेंगे और इसके ऊपर तशदीद दे देंगे तो ये दो बार पढ़ा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो बार या लिखना पड़ जाएगा। एक तो कै बनाने के लिए काफ के ऊपर ज़बर लगाकर ये जोड़ दिए, और फिर ये वाले या के लिए भी यहाँ पर, ये वाले या के लिए भी यहाँ पर छोटी ये लिखना पड़ेगा, तो दो बार उर्दू में नहीं ना लिखा जाता है ये, इसीलिए एक ही ये लिखकर ऊपर तशदीद लगा दिया जाता है। तो ऊपर तशदीद लगा दिए और इसमें हे जोड़ दीजिए तो ये पढ़ा जाएगा रुकैया, ठीक है। ये क्या पढ़ा जाएगा, रुकैया। अब ये तशदीद मिटा दीजिए क्योंकि ज़बर ज़ेर तशदीद पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है। तो क्या रुकैया। उसके बाद से है बाज़ार, बे में अलिफ जोड़कर बा, और हाँ, अगर आप लोगों को छोटा छोटा धुंधला दिखाई दे रहा है तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए और जूम कर लीजिए। जब मैं लिख रही हूँ ना जहाँ पर, वहाँ पर जूम कर लीजिए और बड़ा करके देखिए, एकदम बड़ा बड़ा दिखाई देगा और समझ में भी आएगा। बा हो गया, फिर जे में अलिफ जुड़कर जा और फिर रे से र, बाजार। क्या रुकैया बाजार से, ये हो गया से खी, काफ में है मिलाकर ये हो गया ख और खे के नीचे ज़ेर मान लेंगे खी, और फिर लाम है ल, और इसी में लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए लौ और ने, ये हो गया ने, ठीक है। नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो ने, तो खिलौने, खिलौने लाती, लाम में अलिफ जोड़ दिए ला और ये हो गया आप लोगों का ती, लाती। और फिर है, है के उर्दू में क्या कहते हैं, किस तरह से लिखते हैं, क्या वह, क्या रुकैया बाज़ार से खिलौने लाती है, तो नॉर्मली नॉर्मल वाला है ना, तो फिर ये वाला है का यूज़ हो जाएगा। क्या रुकैया बाज़ार से खिलौने लाती है, अगर आप लोग इस तरह लिखे हैं तो बिल्कुल सही है आप लोगों का, आप लोग ये भी सही कर लीजिए, ठीक है। देखिए बहुत ज़्यादा मेहनत लग रहा है, आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जो कुछ भी समझ मैं आप लोगों को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है आप लोगों के लिए इतना कंटेंट तैयार करने में, तो इतना तो आप लोग हमारे लिए कर सकते हैं कि लाइक कर दे, शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके। आगे बढ़ते हैं, हम लोग, हम लोग लिख दीजिए इस तरह, हम और उसके बाद से लोग, ये हो गया हम लोग। उसके बाद से क्यों, क्यों भी आप लोग लिखना जानते हैं, इस तरह से लिखा जाता है क्यों। और शर्मिंदगी, देखिए तलाबे शाह है ना, तो बड़ी वाली शीन ये हो गया, और इसी में रे जोड़ दीजिए शर, और उसके बाद से मीम, ये हो गया मीम। देखिए बाहर से अगर नॉइजिंग आ रहा है, आवाज़ें आ रही है तो उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि बाहर के मतलब वातावरण को कितना शांत किया जा सकता है, फिर भी मतलब उसको इग्नोर करना है। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, जूम कर लीजिए और आप लोग इसी पर फोकस करें, पढ़ाई पर ही फोकस करें। बाहर से नॉइजिंग आ रहा है उसको इग्नोर करते चलना है, ठीक है। मीम से म हो गया और मीम के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो मी, और फिर आधा नौ, आधा नौ जो है ना इसके लिए आधा नून, ठीक है। यहाँ पर आधा नून इसी में जोड़ देंगे तो ये हो गया आधा नून से आधा नौ, और फिर इसी में दाल जोड़ देंगे तो दाल से द, और फिर ये हो गया घी, गाफ के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर घी, तो शर्मिंदगी, देखिए इस तरह शर्मिंदगी लिखा जाता है। और फिर महसूस, मीम से माँ हो गया और फिर ये हो गया हे से ह मह, और इसी में सीन जोड़ दीजिए, सीन से स, और सीन के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया सु, और फिर सीन एक और जोड़ दीजिए सी, सीन से स, तो महसूस, स महसूस। उसके बाद से करते, काफ मेरे जुड़ कर कर, और ये हो गया ते, ते के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़ कर ते, और है। क्या हम लोग, हम लोग क्यों शर्मिंदगी महसूस करते हैं, ये बिंदु वाला है रहेगा, ठीक है। तो इसके लिए ये वाल इस तरह उर्दू में है लिखेंगे, ठीक है, ये हो गया है। तो आई होप आप लोग इसी तरह लिखे होंगे। अगर आप लोग ऐसा लिखे हैं तो बिल्कुल आप अपना सही कर लीजिए। कैसे सभी लोग इबादत करते हैं, कैसे मैं आप लोगों को लिखना बताई हूँ, इस तरह से लिखा जाता है कैसे, ठीक है। और फिर क्या है, सभी, सभी भी लिखना बताई हूँ, ये हो गया सभी, ठीक है। और उसके बाद से लोग, ये हो गया लोग। और इबादत, इबादत में ना एन रहता है, अलिफ से भी आ होता है, एन से भी आ होता है, ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। और अलिफ के नीचे ज़ेर जोड़ देते हैं तो भी ई पढ़ा जाता है, और एन के नीचे ज़ेर जोड़ देते हैं तो भी ई पढ़ा जाता है। तो एन के नीचे ज़ेर मानकर ये हो जाएगा ई, और इसी में बे जोड़ देंगे और इसी बे में अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा बा, ई बा, और फिर दाल से द और ते से त, ये हो गया इबादत। कैसे सभी लोग इबादत करते हैं, ये हो गया करते हैं, और फिर हैं, यहाँ पर भी बिंदु वाला न रहेगा, ठीक है। कैसे सभी लोग इबादत करते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को बताई भी हूँ कि कब ये बिंदु वाला है रहता है और कब नॉर्मल वाला ये वाला है रहता है। जब प्लूरल हो, सब्जेक्ट आप लोग का प्लूरल हो, तब ये वाला है रहता है। जैसे कि क्या वह मस्जिद जाती है, इसमें वह से पता क्या चल रहा है कि वह एक लड़की है, सिंगल है वो, तो इसीलिए क्या वह मस्जिद जाती है यहाँ पर है। लेकिन हम लोग क्यों शर्मिंदगी महसूस करते हैं, हम लोग ये जो सब्जेक्ट है ना इससे प्लूरल होना पता चल रहा है, यानी कि एक से ज़्यादा लोग हैं, इसीलिए यहाँ पर लास्ट में हैं हैं, ठीक है। और इस हैं के लिए उर्दू में इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। ईद के दिन सभी लोग एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। ईद लिखना देख लीजिए, एन से अ होता है, एन के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो ई हो जाएगा, और दाल से द, बताई हूँ ना मैं आप लोगों को, अलिफ से भी अ होता है, एन से भी अ होता है, एन के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो बड़ी वाली ई और दाल से द, ठीक है। आप अब आप लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि अलिफ से भी तो आ होता है, तो अलिफ के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें ये जोड़कर और दाल से द जोड़ देंगे तो ये भी तो ईद पढ़ा जा सकता है। तो नहीं, इस तरह उर्दू में ईद नहीं लिखा जाता है, एन से ही माना जाता है, ठीक है। तो ये हो गया ईद, ठीक है। ईद के, के लिखना आसान है, काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़ दिए के, और दिन, देखिए दिन में, दिन तो और भी ज़्यादा लिखना आसान है, दाल से द होता है और दाल के नीचे ज़ेर मान लिए तो छोटी वाली दी और न, दिन। ईद के दिन सभी, सभी इस तरह से लिखा जाता है, सभी और लोग, ये हो गया लोग, और फिर एक, एक भी आप लोग जानते हैं लिखना, और फिर दूसरे, दूसरे भी जानते हैं, दूसरे इस तरह से लिखा जाता है, दूसरे, दूसरे को, को, मुबारक, मुबारक भी लिखना आसान है, मीम हो गया, मीम के ऊपर पेश मान लिए तो मुँह और बा है, बे हो गया ये, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया बा, और रे से र और काफ से क, ये हो गया मुबारक। और बाद, बे में अलिफ जोड़ कर ये हो गया बा और दाल से द, मुबारक बाद, और देते, ये हो गया देते, दाल के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़ कर दे, और ते के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़ कर देते, और हैं, ठीक है, हैं रहेगा, ये वाला है, एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मतलब प्लूरल का बोध हो रहा है, इसीलिए हैं रहेगा, ठीक है। तो देखिए कितना आसानी से इतने लंबे सेंटेंस को लिख दिए हम लोग। ईद के दिन सभी लोग एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तुम लोग, तुम लोग इस तरह से लिखा जाएगा, ठीक है, तुम लोग हो गया। मंदिर, मंदिर मीम से म, नून से न, दाल से द और रे से र, मंदिर, ठीक है। दाल के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो दी हो जाएगा और रे से र। क्यों, ये हो गया क्यों, ठीक है, जाते, ये हो गया जाते, और हो, वो तो आप लोग जानते हैं, नॉर्मली ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। काम से फुर्सत मिलने के बाद अमीना कहाँ जाती है, तो काम लिखना आसान है, काम इस तरह से लिखा जाएगा, काम से, से इस तरह से लिखा जाएगा, से फुर्सत, फुर्सत, ये हो गया फुर्सत, ठीक है। मिलने, मिलने के, ये हो गया के, और उसके बाद है बाद, बे से ब होता है। अब आप लोग कहेंगे कि बे से ब होता है, इसी में अलिफ जोड़ दीजिए और दाल जोड़ दीजिए, बाद हो जाएगा मिलने के बाद, क्योंकि यहाँ पर भी मुबारक बाद लिखे थे तो ये वाला बाद इसी तरह बाद लिखाया, तो क्या यहाँ पर भी बाद लिखने के लिए इस तरह लिखा जाएगा उर्दू में? तो जी नहीं। अब जब समय की बात हो कि इत फुर्सत मिलने के बाद, यानी कि समय की जब बात हो ना, तो ये वाले बाद का यूज़ नहीं किया जाता है इस तरह, मतलब उर्दू में नहीं लिखा जाता है बाद, इस तरह लिखा जाता है, बे में एन जुड़कर बा और दाल से द, बाद, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मुबारक बाद देने की बात थी, मतलब मुबारकबाद देना, तो यहाँ पर बाद इस तरह से लिखा जाएगा। लेकिन जब समय की बात हो कि दो घंटे के बाद, तीन घंटे के बाद, चार घंटे के बाद, एक दिन बाद, दो दिन बाद, तब बाद इस तरह से लिखा जाएगा, ये भी याद रखना है, ठीक है। अमीना, अमीना लिखना तो आसान है, अलिफ से अ, मीम के नीचे ज़ेर जोड़कर ये जोड़ देंगे तो मी, और नून ये हो गया, और इसी में हे जोड़ दीजिए अमीना, ठीक है। कहाँ, ये हो गया काफ से क, हे में अलिफ जोड़कर हा, नो गुन्ना, कहाँ, चांद वाले बिंदु के लिए नो गुन्ना, ठीक है। जाति यहाँ पर हो लिख दे रही हूँ मैं जाति, और है, है इस तरह हो जाएगा, ठीक है। कहाँ जाती है क्वेश्चन मार्क, ठीक है। वह वे लोग हर रोज़ किसे डराते धमकाते हैं, ये भी लिखना आसान है। ये हो गया वह और ये हो गया लोग, वह लोग या फिर वे लोग, दोनों पढ़ सकते हैं। और फिर हर, और ये हो गया रोज़, रे के ऊपर वाव, रे के ऊपर पेश और वाव जुड़कर रो और जैसे हर रोज़, ठीक है। किसे, ये हो गया किसे, काफ के नीचे ज़ेर मान लिए तो छोटी वाली की, और सिन के नीचे ज़ेर बड़ी जुड़कर सेर, किसे डराते, ये हो गया डराते, और उसके बाद से धमकाते भी है ना, जी हाँ धमकाते हैं, तो दाल से दा और इसमें हे जोड़ दिए तो ध हो गया, और इसी में मीम जोड़ देंगे धम हो गया, और इसी में काफ में अलिफ जोड़कर का, और फिर ये हो गया आप लोगों का ते, तो धमकाते, डराते, धमकाते, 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 और हैं, यहाँ पर बिंदु वाला ना रहेगा हैं, क्योंकि सब्जेक्ट क्या है आप लोगों का, प्लूरल है ना, वे लोग, यानी कि प्लूरल की बात हो रही है तो लास्ट में है, तो वह लोग हर रोज़ किसे डराते धमकाते हैं। इस तरह से आठों के आठों सेंटेंसेस को मैं उर्दू में लिखकर बता दी। आई होप आप लोग मिला लिए होंगे कि आप लोगों का कितना सही हुआ। ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितना सही लिख पाए हैं और पढ़ पाए हैं, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए एफर्ट कर रही हूँ मैं, बहुत ज़्यादा, तो इतना तो बनता है कि आप लोग हम अगर इतना आप लोग के लिए मेहनत कर रहे हैं तो आप भी पूरे हंड्रेड परसेंट दें और जी जी जान लगा कर मेहनत करें। एकदम आप लोगों को इस वक्त हार नहीं मानना है कि क्योंकि यही वो पल है जब आप लोग मेहनत करेंगे तो कंप्लीट उर्दू सीख जाएंगे, ठीक है। तो मेरे साथ जब मैं इतना मेहनत कर सकती हूँ तो आप लोग तो जी जान लगा कर मेहनत कर दीजिए और जो भी होमवर्क दिया जा रहा है उसको हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी लेकर बनाएं और ये भी बताएं कमेंट में कि कितना आप लोग का सही हो रहा है, ठीक है। अब चलिए बोर्ड मिटाकर हम लोग समझते हैं presentcontinuoustense के सेंटेंसेस को, रहा है रही वाला, ठीक है। मिटाती हूँ मैं बोर्ड। अब आइए हम लोग presentcontinuoustense से बने जुमले को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख लेते हैं। बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ, वे लोग घर छोड़कर जा रहे हैं। मैं हार्ड हार्ड टफ टफ लिखी हूँ। वैसे तो नॉर्मल मैं जा रही हूँ, वे लोग जा रहे हैं, वे लोग खा रहे हैं, वे लोग दौड़ रहे हैं, वे लोग आ, किसी को मार रहे हैं, तो ये नॉर्मल जो साधारण मतलब जो इजी सेंटेंसेस है वो तो आप लोग खुद से बना सकते हैं और ये बनाना आसान है। लेकिन जो टफ टफ है जिसको पढ़ मतलब बनाने में उर्दू में लिखने में मुश्किल आप लोगों को परेशानी महसूस होगी, उस तरह के सेंटेंसेस को मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और इसी को एग्जांपल लेकर मैं उर्दू में लिखना और पढ़ना बताऊंगी इस तरह के सेंटेंसेस को, ठीक है। तो वे लोग घर छोड़कर जा रहे हैं, हम लोग Gyapan Academy से पढ़ाई कर रहे हैं, क्या मैं सच में पटना जा रही हूँ, तुम हमारे कमरे में क्या कर रहे हो, वह मुझे क्यों देख रही है, वह कैसे सबके सामने बोल ले रहा है, हम लोग इस बार कहाँ जा रहे हैं, तुम किसको मारने की बात कर रहे हो। इस तरह के सेंटेंसेस को अगर आप लोग उर्दू में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए समझते हैं। वे लोग घर छोड़कर जा रहे हैं, ठीक है। तो वे लोग आप लोग जानते हैं कैसे लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है। वे लोग या फिर वह लोग, इसी तरह लिखा जाता है। घर, घर लिखना आसान है क्योंकि ये हो गया घ, गाफ से ग और गाफ में एच यानी कि हे जोड़ दिए तो ये हो गया घ, और इसी में रे जोड़ दिए तो रे से रा, तो घर कितना आसान है। जूम कर लीजिएगा, जब मैं लिख रही हूँ तो मेरे हाथ मतलब मेरा जहाँ हाथ जा रहा है ना वहाँ वहाँ पर आप लोग जूम कर लीजिएगा ताकि आप लोग को साफ और बड़ा बड़ा दिखाई दे, ठीक है। वह लोग घर छोड़, छोड़ लिखना आसान है क्योंकि ये हो चे से च होता है और चे में एच यानी कि हे जोड़ दिए तो छ हो गया, छे के ऊपर पेश मानकर इसमें वाव जोड़ दिए तो छो, और ड़े से ड़ा, छोड़। और कर, ये हो गया कर, और जा, ये हो गया जा, और रहे, रहे लिखना तो आसान है, रहे, और है, है ऊपर बिंदु वाला ना है इसीलिए इस वाले ह का यूज़ करेंगे, है। वह लोग घर छोड़कर जा रहे हैं, कितना आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग, हम लोग भी लिखना आसान है ना, देखिए यहाँ पर हम लिख दिए और ये हो गया लोग, हम लोग। ज्ञापन और एकेडमी, ये तो लिखना आसान है क्योंकि आप लोग जान ही चुके हैं, बहुत बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ Gyapan Academy किस तरह से लिखा जाता है। Gyapan Academy ये हो गया ज्ञापन, ठीक है, और एकेडमी, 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 Gyapan Academy. यहाँ पर ज़रा मैं दोनों नुक्ते को अच्छा से लिख दूँ, तो फास्ट लिखने में तो यही होता है, राइटिंग का समझ ही में नहीं आता है। और मैं जितना भी ये लिखी हूँ बोर्ड पर फास्ट ही लिखी हूँ, तो इसीलिए आप लोग <laughs> मेरा राइटिंग थोड़ा उतना खूबसूरत नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी ठीक है, समझाने के लिए राइटिंग नहीं देखा है, समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। तो Gyapan Academy हो गया से, ये हो गया से, और पढ़ाई, पढ़ाई भी आप लोग जानते हैं, ये हो गया प और ये हो गया ढ़ा और ये हो गया ई, पढ़ाई। और कर, ये हो गया कर, और ये हो गया रहे, और है, ये हो गया है। कितना आसान है लिखना। वे हम लोग Gyapan Academy से पढ़ाई कर रहे हैं, इस तरह से लिखा जाएगा। देख रहे हैं ये सब presentcontinuoustense के सेंटेंसेस हैं, जुमले हैं, ठीक है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सवालिया जुमला। क्या मैं सच में पटना जा रही हूँ? इसमें सवाल है ना, सवाल पूछा जा रहा है, यानी कि ये सवालिया जुमला है। कैसे लिखेंगे? क्या, इस तरह से रहेगा। क्या मैं, मैं तो लिखना आसान है, बहुत बार लिख कर बताई भी हूँ और आप लोगों को याद भी होगा कि हाँ मैं इस तरह से लिखा जाता है। क्या मैं सच, सच इस तरह से लिखा जाएगा, ठीक है। सीन से सौ और चे से च, सच हो गया। और मैं, मैं, ये हो गया मैं। देख रहे हैं ये वाला जो मैं है ये भी इसी तरह से लिखा जा रहा है, और ये वाला जो मैं है ये भी इसी तरह लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि अगर मीम के ऊपर ज़बर मानकर और इसको बड़ी ये मान लेते हैं और इसको नुगुन्ना, तो ये मैं पढ़ा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इसके ऊपर ज़बर और बड़ी इसको नहीं माना जा रहा है, जबकि इस मीम के नीचे ज़ेर माना जा रहा है और इसको बड़ी ये माना जा रहा है। तो मैं और नुगुन्ना मैं पढ़ा जा रहा है। इस मीम के ऊपर ज़बर माना जा रहा है तो ये मैं, और इस मीम के नीचे ज़ेर माना जा रहा है तो ये मैं पढ़ा जा रहा है। यही अंतर है, ज़बर ज़ेर नहीं लिखा जाता है और इसी में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। और ये कंफ्यूज करने के लिए ही नहीं दिया जाता है ज़बर ज़ेर पेश वगैरह, ठीक है। तो क्या मैं सच में पटना, देखिए पटना इस तरह से लिखा जाएगा। ये हो गया पे से प, ये हो गया टे से ट, और नून, और नून में है जुड़कर ना, पटना, पटना, ये पटना हो गया। और ये हो गया जा। आप लोग सोच रहे हैं नून में अलिफ जुड़कर ना होना चाहिए ना, हाँ बिल्कुल नून में अलिफ जुड़कर भी ना लिखा जा सकता है, लेकिन परफेक्ट हंड्रेड परसेंट परफेक्ट उर्दू में पटना इसी तरह लिखा जाता है, ठीक है। और जा रही, रही और हूँ, हूँ लिखना है। ये तो इस तरह लिखेंगे तो ये तो हो हो जाएगा, है के ऊपर पेश और वा जुड़कर हो, लेकिन इसमें नुकुन्ना लगा देंगे तो ये हो जाएगा हूँ। तो क्या मैं सच में पटना जा रही हूँ, लिखा गया, कितना आसान है। अगला सेंटेंस देखिए, तुम हमारे कमरे में क्या कर रहे हो, लिखना है तो सबसे पहले तुम लिखिए, ठीक है। तुम हो गया, हमारे, ये हो गया हे से हम मीम अलिफ जुड़कर माँ, और ये हो गया रे, रे के नीचे ज़ेर बड़ी है रे, ठीक है। कमरे, कमरे लिखना तो आसान है, काफ से कम, मीम से म, रे से र, कमर हो गया, लेकिन र जो है ना इसको रे बनाना होगा। ये जो रे से र हो रहा था ना, इसके नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी जोड़ दीजिए, रे हो जाएगा, कमरे हो गया। और मैं, ये हो गया मैं, और फिर क्या, ये हो गया क्या, कितना आसान है लिखना। और फिर कर, कर, और फिर रहे, रहे, और फिर हो, हो हो गया। तुम हमारे कमरे में क्या ऊपर बिंदु वाला ना, ना नहीं रहेगा, ठीक है। क्या कर रहे हो, कितना आसान है लिखना। इस बात पर तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो ज़रूर लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर करें ताकि सभी लोग सीख सकें उर्दू को लिखना, ठीक है। अपना एक अहम योगदान दीजिए उर्दू को आगे बढ़ाने में। वह मुझे क्यों देख रही है, इसको लिखना है तो कैसे लिखेंगे। वह लिखना तो आसान है, वाव लिख देना है और हे लिख देना है। और मुझे, मुझे भी लिखना आसान है, ये हो गया मीम और इसी में ये झ के नीचे ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ दिए तो झे हो गया। तो मुझे मीम के ऊपर पेश जुड़कर मुँह और झ के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर ये झे हो गया। क्यों, क्यों भी लिखना तो आसान है ना, क्यों। और देख, दाल से द, इसके नीचे ज़ेर मानकर और इसमें ये चिपका देते हैं तो दे हो जाएगा। और ख, ये हो गया काफ और इसी में हे जोड़ दिए यानी कि एच तो देख, ख हो गया, काफ में एच यानी कि हे जोड़ दिए तो ख हो गया, ठीक है। काफ से क होता है और इसमें एच यानी कि हे जोड़ दिए तो ख, तो देख। और उसके बाद से रही, रही ये हो गया देख रही, और उसके बाद से है, है भी लिखना आसान है। तो वह मुझे क्यों देख रही है, इस तरह से लिखा जाएगा। वह कैसे सबको सामने, अच्छा वह कैसे सबके सामने, मैं भी थोड़ा कभी-कभी इंसान जो है ना ज़ुबान फिसल जाता है, हर इंसान से गलती है, तभी तो हम लोग इंसान कहलाते हैं ना। वह कैसे सबके सामने बोल रहा है, इसको कैसे लिखेंगे। वह है, वह हो गया, वाव से वह है से है, वह कैसे, ये हो गया कैसे, ठीक है ना। काफ के ऊपर ज़बर और बड़ी जुड़कर कै, सीन के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर से, तो कैसे सबके, तो सबसे पहले सब लिख दीजिए और उसके बाद से के अलग से लिख दीजिए, काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर के सबके, ठीक है। आप चाहे तो दोनों को एक में भी लिख सकते हैं, अलग अलग ना लिखकर एक में लिख सकते हैं इस तरह। ये हो गया सब और इसी में इस तरह के जोड़ दीजिए सबके, ठीक है। वह कैसे सबके, लेकिन इसको अगर अलग अलग लिखा जाएगा ना तो काफ़ी बेहतर होगा, इसको अलग ही अलग लिखा जाए, ठीक है। वैसे एक में लिख सकते हैं लेकिन अलग अलग लिखना ज़्यादा अच्छा लगता है। सब के, अच्छा मैं को लिख दी, के सबके सामने, सीन में अलिफ जुड़कर सा, मीम से माँ और नून के नीचे ज़ेर मानकर इसमें ये जोड़ दिए तो सामने हो गया। बोल, बे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दी और लाम से ला, बोल ले, लाम के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो ले, ये लाम से ला ज़ेर बड़ी, ले रहा, रहा यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, रे सरा है मैं लिख जोड़कर हा और फिर है, ये हो गया है, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। हम लोग इस बार कहाँ जा रहे हैं, तो हम लोग को पहले लिखिए, हम लोग इस तरह से लिखा जाएगा हम, और उसके बाद से ये हो गया लो लोग, ठीक है। इस बार अलिफ से अ होता है, इसके नीचे ज़ेर मार लेंगे तो ई हो जाएगा और ये हो गया सीन, ठीक है। चलिए आप लोग कहेंगे ये कैसा सीन लिख दी। देखिए सीन इस तरह से भी लिखा जाता है और इस तरह से भी लिखा जाता है, दोनों तरह लिख सकते हैं। और मुझे ज़्यादातर आदत है इस तरह सीन लिखने की, तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, इस तरह मैं लिख देती हूँ इस, ठीक है। इस बार बे में अलिफ जुड़कर बा और रे से र बार, और फिर ये हो गया काफ से क, हे में अलिफ जुड़कर हा और नुगुन्ना कहाँ, कहाँ हो गया। फिर जा, जे में जिम में अलिफ जुड़कर जा और फिर रहे, रे से र और हे के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर रहे और फिर हैं, हैं ये हो गया हैं, ठीक है। तो हम लोग इस बार कहाँ जा रहे हैं, कितना आसान है। तुम किसको मारने की बात कर रहे हो, तो सबसे पहले तुम लिखिए, तुम लिख दिया गया। किसको, ये हो गया किस, काफ के नीचे ज़ेर जुड़कर की और सीन से स किस, और को, काफ के ऊपर पेश और वाव जुड़कर को, किसको मारने। आप चाहे तो इन दोनों को एक में लिख सकते हैं। ये जो सीन का आधा भाग है ना इसको मिटा कर और ये वाला जो को है ना इसी में ऐसे कर सकते हैं किसको, ठीक है। लेकिन मैं अलग अलग इसको लिखी थी, जैसे कि ये हो गया, ठीक है, किस और फिर इसको को, किसको, ठीक है। मारने, मीम में अलिफ जुड़कर माँ, रे से र और नून के नीचे ज़ेर और बड़ी जोड़कर मारने की, ये हो गया की, काफ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी जोड़ दिए की, और बे में अलिफ जोड़कर बा और ते से त, बात, ये हो गया बात, ये बात हो गया। और फिर कर, कर इस तरह से लिखा जाएगा। और फिर रहे, रहे ये हो गया, और फिर हो, हो के ऊपर बिंदु नहीं रहेगा, ठीक है, हो ये हो गया क्वेश्चन मार्क। तुम किसको मारने की बात कर रहे हो, तो ये हो गया आठ सेंटेंस बना लिया आज के इस वीडियो में हम लोग। और I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि कैसे presentcontinuoustense के सेंटेंसेस को उर्दू में लिखा पढ़ा जाता है। अब कहीं पर भी लिखा, अब मान लीजिए यहाँ पर मैं लिख दी, अब उर्दू में सेंटेंस लिख कर मैं आप लोगों को बता रही हूँ और आप लोग बताइएगा वीडियो को पॉज करके पढ़कर कि क्या लिखा गया है। मैं उर्दू में यहाँ पर एक सेंटेंस लिख रही हूँ, ठीक है, आप लोग पढ़िएगा ज़रा, इसको आप लोग पढ़कर बताइए क्या लिखा गया है, ये क्या लिखा गया है आप लोग पढ़कर कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। पढ़ लिए, अब मैं इसको पढ़कर बता दे रही हूँ ताकि आप लोग मिला लें कि आप लोग सही पढ़े हैं थे कि नहीं। देखिए वह, ये तो देखने से ही लग रहा जा रहा है कि क्या है, ये वह है, ठीक है। ये क्या लिखा गया है, मीम है और इसमें ये जुड़ा हुआ है, मीम के नीचे ज़ेर और मीम के नीचे ज़ेर मानकर इसको बड़ी मानते हैं तो मे पढ़ा जाएगा। रे के नीचे ज़ेर और इसको ये तो छोटी है ही तो री, तो मे री, वह मेरी, बे में अलिफ जुड़कर बा और ते से तो बात, वह मेरी बात। नून से न है, हे के नीचे ज़ेर और ये छोटी है, हे के नीचे ज़ेर मानते हैं और छोटी है तो जुड़ा हुआ है तो ही, और नु गुन्ना नहीं, नहीं किस तरह से लिखा जाता है, इस तरह होता है ना नहीं, तो नून से ये हो गया न, और फिर हे तो है, और इसको बड़ी वाली ही की मात्रा में बदलने के लिए नीचे ज़ेर मानकर ये छोटी ये जुड़ा हुआ है, छोटी ये जोड़ दिया गया ही, और नून गुन्ना ऊपर बिंदु वाले न के लिए नून गुन्ना नहीं, ठीक है। और उसके बाद से मीम में अलिफ जुड़कर माँ और नून से न मान, रे से र, हे में अलिफ जुड़कर हा, और हे के नीचे ज़ेर बड़ी जुड़कर है, तो वह मेरी बात नहीं मान रहा है, यही लिखा गया था। अगर आप लोग इस तरह पढ़े हैं तो बिल्कुल सही पढ़े हैं, आप लोग पढ़ ले रहे हैं, तो इसी तरह आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को होमवर्क नहीं दूंगी, आप लोगों को अब खुद से ही होमवर्क लेना है। मतलब कि आज के इस वीडियो में आप लोग जो कुछ भी सीखे presentcontinuoustense को, के सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना पढ़ना, अब आप लोग खुद से ही क्या करें, सबसे पहले हिंदी में presentcontinuoustense के सेंटेंसेस को लिख लें, हिंदी में पहले लिख लें, रहा है रही है वाला, जितना भी जितना टफ टफ हो सके उतना लंबा टफ टफ जो है ना शब्द सेंटेंसेस को, वाक्यों को हिंदी में सबसे पहले लिख लें, और तब इस तरह दस सेंटेंस आप लोग लिखिए हिंदी में, अपने अपना कॉपी और पेन उठाइए। और आप लोगों का होमवर्क यही है, मैं अपने ज़ुबान से ही बोल दे रही हूँ, आप लोगों का होमवर्क यही है कि आप अपने कॉपी में सबसे पहले दस वाक्यों को हिंदी में लिखें, रहा है रही है रहे हैं वाला, ठीक है। और फिर उन दसों के दसों वाक्यों को हिंदी में, हिंदी में बोल रही हूँ, उर्दू में आप लोगों को लिखना है। इस तरह आप लोगों की लिखने की प्रैक्टिस होगी, और कहीं पर भी सेंटेंस उर्दू का लिखा हुआ है तो उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर आप लोगों के पास उर्दू का बुक है, ठीक है, उर्दू का न्यूज़पेपर है, कहीं पर भी कुछ भी दिखाई दे उर्दू का लिखा हुआ, उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो यही है आप लोगों का होमवर्क, और होमवर्क आप लोगों को हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी के साथ बनाना है, तभी आप लोग कंप्लीट सीख पाएंगे। देखिए बार बार मैं प्रैक्टिस करने के लिए क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि प्रैक्टिस मैटर्स मच, प्रैक्टिस से ही अब आप लोग सीख पाएंगे और कुछ नहीं, क्योंकि जितना भी कंटेंट आप लोगों को पढ़ना था वो हर एक चीज़, सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को बता चुकी हूँ। अब प्रैक्टिस आप लोगों को करना है, विदाउट प्रैक्टिस यू कांट, आप लोग सीखें, यू कांट लर्न, आप लोग नहीं सीख सकते हैं, नहीं पढ़ सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं उर्दू को, मतलब प्रैक्टिस आप लोग को करना होगा। प्रैक्टिस से ही आप लोग जितना तेज़ी से हो सके उतना तेज़ी से उर्दू सीख पाएंगे, इसीलिए मैं आप लोग को ज़्यादा प्रैक्टिस पर ही फोकस कर रही हूँ, ठीक है। तो चलिए आप लोग हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी के साथ होमवर्क बनाइएगा। अब अगले वीडियो में यानी कि पार्ट थर्टी सिक्स में हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना पढ़ना सीखेंगे, यानी कि उस तरह के सेंटेंसेस जिसके लास्ट में चुका है, चुकी है, या फिर या हूँ, मैं खा लिया हूँ, मैं खा ली हूँ, वे लोग चले गए हैं, तो या है, ई है, या फिर ये है, चुका है, चुकी है, चुके हैं वाला सेंटेंसेस को बनाना सीखेंगे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर वगैरह कर दिए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आप सभी लोगों से हमेशा करती आई हूँ कि आप लोग कम से कम अगर जितना मतलब कम से कम, और ज़्यादा की तो कोई मतलब लिमिट ही नहीं है, कम से कम पाँच लोगों के पास ज़रूर शेयर करें, ठीक है। और स्टेटस वगैरह ज़रूर लगा लें, जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें, ठीक है। आप लोगों का सपोर्ट ही है। हम लोग कभी भी इस चैनल से जितना भी कंटेंट दिया गया है कभी भी फ़ी नहीं लिया गया है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया गया है। तो आप लोग मतलब इसके बदले हम लोग यही चाहते हैं कि आप लोग जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और लाइक करके ज़रूर जाएँ, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।